तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे बिहार में हो रही प्रोजेक्टों की देरी के लेकर कोट के अदेश के बारे में अगर आप नभी तक हमारे चनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करें और पहले एकन जूड़ दो आएंए शिवर मुझे दार वीडियो के लिए है पटना हाई कोट ने कोलीवर बकसर एनेच को जल से जल पूरा करने का अदेश दिया है कार्य के लिए रस्ते में आ रहे पांच धार्मिक स्थलो को जल शिफ्ट करने का अदेश दे दिया गया है हाई कोट ने नेशनल हाईवे के निर्माण, विकास और मरमत के मोनिटरिंग के साथ साथ विविन राजमार को के कार्यों की प्रगती की स्विक्षा करते होए यह अधेश दिये कोट ने रास्ते में आने वाले अनेको अतिक्रमन को भी हटाने के लिए भोजपूर जिला प्रशाशन को दो हफसे का समय दिया है कोट ने एनेचियाई के अधिकारियों से भी पूचा है कि इस कार्य में देर क्यों हो रही है कोट को बताया गया है कि महेश खुट सहरसा समय सी में दो साल आगे बढ़ा दिया है अब इसकी डेडलाइन दिसंबर दोहजार तेईस जबकि इस सड़क पर बीच फीजदी ही कारे पूरा हुआ है कोट ने इस मामले में एनेचियाई को अलफल नामा दायर करने के अधेश दिये हैं कोट ने राज्या के विकास आयुक को लेकर क्या विचार हैं बताएगा में कमेंट सेक्शन में हैं आशा करता हूँ आपको मारी वीडियो पसंद आई हो मिलते हैं एंगली वीडियो में थैंक्स फॉर वोट्ट